उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में प्राथमिक स्तर के शिक्षकों के कुल कितने लगभग पद खाली हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के जूनियर एडेड हाई स्कूल में सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक की भर्ती परीक्षा की जो जाँच प्रक्रिया चल रही थी ओएमआर सीट की, वो कंप्लीट हो चुकी है। इसके बारे में विस्तारपूर्वक बात करेंगे। लेखपाल भर्ती 2022 के लिए अभ्यर्थियों ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पर धरना प्रदर्शन किया, इसके बारे में विस्तारपूर्वक चर्चा होगी। साथ ही बात करेंगे शिक्षकों के मापदंड में बदलाव को लेकर के लगातार एनसीटीई बदलाव कर रहा है, इसके बारे में भी विशेष तौर पर चर्चा होगी, अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में स्कूल चलो अभियान के तहत शैक्षिक सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में एक टारगेट दिया गया था सभी परिषदीय प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों को बच्चों के एडमिशन कराने के संदर्भ में। वो रिपोर्ट आ चुकी है 30 अप्रैल 2022 तक किस जिले में कितना लक्ष्य दिया गया था और कितना लक्ष्य प्राप्त हुआ, इसके बारे में जानकारी दी गई है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे सबसे नंबर वन पर वाराणसी रहा है, जिसमें लक्ष्य से एक सौ छिहत्तर लगभग एक सौ सतहत्तर प्रतिशत ज़्यादा एडमिशन अभ्यर्थियों के हुए हैं। यहाँ पर लक्ष्य दिया गया था तैंतालीस हज़ार सत्तासी अभ्यर्थियों के एडमिशन के लिए, जबकि एडमिशन कुल हुए हैं छिहत्तर हज़ार एक सौ उनतीस। इसी प्रकार से जौनपुर में आप देख सकते हैं लक्ष्य दिया गया था चौरानवे हज़ार आठ सौ तेरह का और एक लाख सात हज़ार आठ सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों को एडमिशन मिला है यहाँ पर। तो यहाँ पर सभी जिले का आप जिलावार डेटा देख पा रहे होंगे, पूरे पचहत्तरों जिलों का ये डाटा है। वहीं श्री दीपक कुमार जी को, जो कि पहले प्रमुख सचिव थे आवास एवं शहरी नियोजन के, उनको उनके पद से हटाते हुए बेसिक शिक्षा विभाग में प्रमुख सचिव के तौर पर नियुक्त किया गया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एक पत्र जारी किया गया है उत्तर प्रदेश शासन को कि बेसिक शिक्षा विभाग में प्रमुख सचिव के तौर पर श्री दीपक कुमार जी को यहाँ पर नियुक्ति दी जाए। तो बेसिक शिक्षा विभाग में एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। अब चूंकि प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा विभाग के बदल चुके हैं, तो ये इन आंकड़ों को किस नज़रिए से देखते हैं ये देखना इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि भारी संख्या में एक करोड़ नब्बे लाख के आसपास एडमिशन हुए हैं, जो कि पिछले साल हुए एडमिशन से लगभग सत्रह लाख ज़्यादा है। तो इन सब के बाद से उम्मीदें तो हैं कि शिक्षक भर्ती के लिए रिक्त पद हैं, क्योंकि इतने भारी संख्या में जब एडमिशन हुए हैं तो जाहिर सी बात है इनको पढ़ाने के लिए शिक्षक की भी आवश्यकता होगी, क्योंकि आरटी एक्ट 2009 के तहत 30 छात्रों पर एक शिक्षक की रिक्वायरमेंट होती है और इतने भारी संख्या में एडमिशन के बाद से उम्मीद अभ्यर्थियों को भी है कि शिक्षक भर्ती आ सकती है। हालांकि हाथी के दांत खाने के ओर और दिखाने के ओर वाली कहावत इस पूरे आंकड़े पर बिल्कुल सटीक बैठती है, क्योंकि परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में अगर आप डीएलएड किए होंगे तो ट्रेनिंग के दौरान इन सभी चीज़ों से भली भांति परिचित होंगे कि जो आंकड़ों में, जो कागजों पर आंकड़े दिखाए जाते हैं, ज़मीनी हकीकत उससे बहुत अलग रहती है, क्योंकि शासन का इतना दबाव रहता है प्रधानाचार्य के ऊपर कि बच्चों का एडमिशन कराइए मिड डे मील में या फिर डेली बच्चे कम क्यों आ रहे हैं, तो वो गलत तरीके से आंकड़े प्रस्तुत करने लगते हैं। वहाँ पर आप देखेंगे तो बच्चे जितना आए भी नहीं रहते हैं उनका अटेंडेंस दिखा दिया जाता है कि इतने बच्चे आ रहे हैं, क्योंकि सरकार का बेसिक शिक्षा अधिकारी का लगातार प्रधानाचार्य पर दबाव रहता है। इसके अलावा मिड डे मील में भी जो आंकड़े भेजे जाते हैं वहाँ पर भी गलत आंकड़े भेजे जाते हैं, ज़्यादा बच्चों की संख्या दिखाई जाती है। तो हो सकता है कि एडमिशन का ये जो आंकड़ा है उसमें भी कुछ इसी प्रकार से तीन पाँच किया गया हो, ताकि जो सरकार के तरफ से जो दबाव है उसको कम किया जा सके ज़्यादा बच्चों की संख्या दिखा करके। आप लोग देखेंगे कि जितना टोटल संख्या रहता है एडमिशन का उससे काफ़ी कम बच्चे लगातार स्कूलों में आते हैं। तो ये सिर्फ आंकड़े हैं। अभी जो आरटी एक्ट के तहत शिक्षकों के पद की जो गणना की जाती है उसमें कई पैरामीटर्स होते हैं। ये कागजी आंकड़ों पर विश्वास ना करके लगातार बेसिक शिक्षा अधिकारी कितने एक्चुअल डेटा है उस पर कार्य करती है और उसके बाद शिक्षकों के पद निर्धारित होते हैं और शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होता है। तो निश्चित तौर पर ये सभी चीज़ें आंकड़ों के लिए ठीक हैं, लेकिन ज़मीनी हकीकत इससे काफ़ी अलग होती है। आप लोग भी भली भांति इससे परिचित होंगे। जूनियर एडेड हाई स्कूल में सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक के लिए हुई लिखित परीक्षा के बाद से लगातार उसमें शिकायत मिल रहे थे, जिसके बाद से सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय को उत्तर प्रदेश शासन द्वारा अनुमति दिया गया कि आप इसकी जांच कराइए। उसके बाद से जो कोषागार होता है जिसमें ओएमआर सीट रखे गए थे उसके ताले को खोल करके पूरी जांच प्रक्रिया कराई गई और ये जांच प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है। आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख पा रहे होंगे, ओएमआर सीट के कोठार का ताला खुला, रिपोर्ट शासन को। अब रिपोर्ट में क्या निकला है क्या नहीं निकला है इसके बारे में तो जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन जो भी शिकायतें थी उन सबको यहाँ पर जांच करके और शासन के पास रिपोर्ट भेज दिया गया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, समिति ने वीडियोग्राफी कराते हुए कोठार का ताला खुलवाया। कोठार में मिले अभिलेखों का विवरण रजिस्टर में दर्ज करने के साथ जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती के अभिलेखों से जुड़ी रिपोर्ट पीएनपी सचिव की ओर से शासन को भेज दी गई है। अब मामले में शासन के आदेश पर पीएनपी की ओर से आगे की कार्रवाई की जाएगी। अब शासन जो भी अनुमति देगा पीएनपी उन्हीं उसी के अनुसार कार्रवाई करेगा, क्योंकि लगातार ऐसी शिकायतें मिल रही थी। बहुत से ऐसे रिजल्ट भी सोशल मीडिया साइट्स पर वायरल थे जिनके नंबर बहुत ज़्यादा थे और लगातार अभ्यर्थी आरोप लगा रहे थे कि गलत या फिर अनुचित साधनों का प्रयोग करके इनके नंबर आए होंगे। तो लगातार उन उन्हीं सब चीज़ों पर ये पीएनपी जांच प्रक्रिया बैठी थी और अब देखना होगा कि शासन के द्वारा इस पर क्या कुछ फैसला लिया जाता है, क्योंकि बहुत से अभ्यर्थियों ने कम अंक मिलने की भी शिकायत दर्ज कराई थी और उन्हीं सभी प्रत्यावेदनों पर यह निस्तारण किया गया है। अब शासन को ही अंतिम रूप से फैसला लेना है। उत्तर प्रदेश में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा पीईटी 2021 के आधार पर लेखपाल भर्ती परीक्षा 2022 के संदर्भ में परीक्षा, मुख्य परीक्षा की अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसके बाद से अभ्यर्थियों को डाउट है कि जो परसेंटाइल है वो काफ़ी हाई जा सकता है, यानी कि कट ऑफ जो है वो काफ़ी हाई जा सकता है। इसी को लेकर के अभ्यर्थी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पर धरना प्रदर्शन कर रहे थे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में शामिल किया जाए, क्योंकि यहाँ पर आयोग के द्वारा पहले ये स्पष्टीकरण दे दिया गया था कि कुल पदों के सापेक्ष लगभग 8000 पद बताए जा रहे थे, तो उसके 15 गुना अभ्यर्थियों को यानी कि लगभग 1,20,000 अभ्यर्थियों को मौका मिल सकता है मुख्य परीक्षा में शामिल होने के संदर्भ में। अभ्यर्थियों की मांग ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को इस मुख्य परीक्षा में शामिल कराया जाए। आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख पा रहे होंगे, लेखपाल भर्ती के अभ्यर्थियों ने दिया आयोग पर धरना। एनसीटी लगातार शिक्षक बनने की प्रक्रिया में बदलाव कर रहा है। उसी में से एक प्रमुख प्रक्रिया ये है कि जो अभी रनिंग में बीएड कोर्सेज होते हैं उन सबको वर्ष 2030 तक धीरे-धीरे उनको कम प्रमोट करते हुए 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स को ही प्रमोट किया जाए। आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख पा रहे होंगे, अगले शैक्षणिक सत्र से 4 साल का होगा इंटीग्रेटेड बीएड। नई शिक्षा नीति के तहत शैक्षणिक सत्र 2023-24 से 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स किया जा सकेगा। बुधवार को राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद यानी कि एनसीटीई ने केंद्र व राज्य सरकारों के बहुविषयक विश्वविद्यालय और संस्थानों में बीए, बीएड, बीएससी बीएड और बीकॉम बीएड कोर्स पायलट मोड पर चलाने की अधिसूचना जारी की है। इन पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि 31 मई तय की गई है। ये अभी सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ के लिए ओपन किया गया है ताकि जिनको मान्यता लेनी हो वो मान्यता लेने के लिए आवेदन कर सके, ठीक है। ये अगले वर्ष से यानी 2023-24 सत्र से 4 वर्षीय बीएड कोर्स प्रारंभ होगा, लेकिन भविष्य में इसके क्या प्रभाव पड़ेंगे ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। इन कोर्स में प्रवेश के लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराएगी। इसके बाद मेरिट के आधार पर सीट आवंटन होगा। राष्ट्रीय शिक्षा शिक्षक शिक्षा परिषद के सदस्य के अनुसार इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। इसमें यह भी लिखा गया है कि एनईपी के तहत वर्ष 2030 से स्कूल में शिक्षकों का चयन 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड बीएड प्रोग्राम के आधार पर ही होगा। यानी कि एनईपी ने जो 2030 के बाद से बीएड एकमात्र कोर्स होगा शिक्षक बनने के लिए, उसके तहत 4 वर्षीय बीएड कोर्स को ही प्रमोट करने की बात की जा रही है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, माननीय सुप्रीम कोर्ट में बीएड और डीएलएड अभ्यर्थियों के एलिजिबिलिटी मैटर विवाद में याचिका चल रही है, जिस पर सुनवाई लगातार चल रही है। माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अभी फैसला नहीं सुनाया गया, लेकिन माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने बीएड अभ्यर्थियों के खिलाफ फैसला दिया था और एनसीटीई के 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया था। इसमें बीएड अभ्यर्थियों के वकीलों के द्वारा या फिर एनसीटीई और एमएचआरडी मिनिस्ट्री के वकीलों के द्वारा लगातार माननीय कोर्ट में ये दलील दी गई कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में ये मेंशन किया गया और सिफारिश किया गया है कि 2030 के बाद बीएड ही एकमात्र कोर्स होगा शिक्षक बनने के लिए, इसलिए बीएड को प्राथमिक में शामिल किया जाना अनिवार्य है। लेकिन मैं बार बार अपने वीडियोस में ये सूचना देता हूँ कि वो जो 2030 के बाद से बीएड की बात की जा रही है, वो बीएड कोर्स अभी की वर्तमान बीएड कोर्स से काफ़ी अलग है, क्योंकि उसके सिलेबस में भी चेंजेज हो रहे हैं। स्क्रीन पर आर्टिकल देख पा रहे होंगे, नई शिक्षा नीति के तहत तैयार किया गया पाठ्यक्रम। नई शिक्षा नीति के तहत इसका पाठ्यक्रम तैयार किया गया है। इसमें अत्याधुनिक शिक्षा की जानकारी के साथ प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा यानी कि ई सी सी ई, मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मकता यानी कि एफ एल एन, ये सभी चीज़ें उसमें इंक्लूड की जा रही हैं, जो कि अभी वर्तमान के बीएड कोर्स में ये सभी चीज़ें इंक्लूडेड नहीं है। तो पाठ्यक्रम में लगातार बदलाव हो रहे हैं, इसी वजह से ऐसा पाठ्यक्रम तैयार किया जा रहा है जो कि बचपन से लेकर के बच्चों को उच्च स्तर तक पढ़ाने के लिए वो बीएड कोर्स एलिजिबल हों, जो कि अभी वर्तमान बीएड कोर्स अलग से छः माह का ब्रिज कोर्स करना पड़ता है। इसी वजह से 2030 के बाद से इसी कोर्स को ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा। तो जो अभी के बीएड अभ्यर्थियों के द्वारा तर्क दिया जाता है कि डीएलएड कोर्स 2030 के बाद से समाप्त हो जाएगा, इस वजह से बीएड कोर्स को प्राथमिक में शामिल किया जाना चाहिए, जो लगातार माननीय कोर्ट में भी ये मुद्दा रखा गया है। तो अभी का जो वर्तमान बीएड कोर्स है वो भी एक तरीके से वर्ष 2030 तक धीरे-धीरे उसको प्रमोट नहीं करेगी एनसीटीई और एक नए बीएड कोर्स को प्रमोट कर रही है। तो जो डीएलएड की स्थिति रहेगी वही स्थिति अभी के वर्तमान बीएड अभ्यर्थियों की भी स्थिति रहेगी 2030 के बाद से। और ऐसा नहीं है कि अभी की वर्तमान डीएलएड और बीएड कोर्स 2030 के बाद शिक्षक नहीं बन पाएंगे। पहले के जो एक वर्षीय बीएड कोर्स चलते थे वो भी अभी वर्तमान में रनिंग में नहीं है, लेकिन उनको भी मौका मिलता है शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने के क्रम में। कहने का मतलब कि भविष्य में ये कोर्स प्रमोट नहीं होंगे, लेकिन जो अभ्यर्थी इस कोर्स को कर चुके हैं उनको मौका जरूर मिलेगा शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने के क्रम में। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।